नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। यहाँ पे जो है जब भी आप अपना ब्रोकर का अकाउंट ओपन करोगे, ये जो है SEBI कंप्लायंस है, तो हर ब्रोकर को आपको दिखाना होगा ये, चाहे वो जीरोधा हो, चाहे वो upstox हो, चाहे वो एंजल वन हो, चाहे फाइव पैसा हो, चाहे वो आईसीआईसीआई डायरेक्ट हो, आपका एसबीआई सिक्योरिटीज हो, सबको आपको आज नहीं तो कल जो है ये मैसेज आपको दिखाना होगा। ये मैसेज क्या है आपका वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, risk disclosure on derivative by SEBI. और इसको आपको अंडरस्टैंड करना है नहीं करना है, तो ये आपको जो है इसको आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, मतलब समझना पड़ेगा। तो ये क्या है वो चीजें मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। यहाँ पे जो है SEBI ने बोला है सब ब्रोकर को कि डेरिवेटिव में जो एफ एंड ओ में Trading करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में Trading करते हैं, उसमें रिस्क क्या है वो जो है बताना होगा आपको, कि ट्रेडर जान सके कि मैं जिस चीज में ट्रेड कर रहा हूँ उसमें रिस्क कितना है। आप जो है अभी तक सिर्फ फ्यूचर एंड ऑप्शंस में प्रॉफिट देखते हो, प्रॉफिट देख के आप टेम्प्ट होते हो और उसके लिए जो है आप Trading करने के लिए आते हो। मैं फिर से बता दूं, Trading से पैसे बिल्कुल नहीं बनते, ये चीज आपको ध्यान रखना होगा। Trading का मतलब इन द सेंस आपके अकाउंट में कोई अपने अकाउंट में पैसा बना रहा है उससे मतलब नहीं है। अगर आप वही चीज कर रहे हो तो आपके अकाउंट में पैसे बन रहे हैं या नहीं बन रहे, वो चीज जो है मैटर करती है। तो यहाँ पे सिंपल कॉन्सेप्ट है, यहाँ बताया गया है नाइन आउट ऑफ, यहाँ पे देख लो जो चीजें हैं, ये फर्स्ट वाला जो स्टेप है आपका, nine out of ten individual traders in an equity future and option segment incurred net losses. मतलब दस में से जो है नौ ट्रेडर जो है एफ एंड ओ सेगमेंट में वो लॉस करते हैं। सिंपल कॉन्सेप्ट है, मतलब जो है दस लोग Trading करने के लिए आते हैं तो नौ लोगों का जो है लॉस होता है। दूसरा जो यहाँ पे पॉइंट है वो बताया गया है, on an average loss makers registered net trading losses close to fifty thousand. इसका मतलब क्या हुआ, दस में से नौ लॉस करते हैं, जो एवरेज लॉस है उनका वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का है। आप बोलोगे सर मैं तो दस हज़ार रुपये लेके ही आया था, मेरा दस हज़ार रुपये चला गया, कि आपका दस हज़ार रुपये गया, किसी का दस लाख रुपये गया होगा, तो जो एवरेज है आपका सबको ऐड कर लो। मान लो एग्जांपल बोलता हूँ, किसी ने पचास हज़ार लाया, किसी ने पाँच लाख लाया, किसी ने पचास लाख लाया, किसी ने पच्चीस लाख लाया, डिवाइड बाई जितना लॉसेज हुआ है इन्वेस्टर्स का वो कर लेना। तो एवरेज लॉस जो है, मतलब पर अकाउंट जो एवरेज लॉस है आपका वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर। तीसरा पॉइंट जो ये बता रहे हैं, over and above the net trading loss है, तो यहाँ बता रहे हैं जो आपका पचास हजार से ऊपर का लॉस है इसमें भी आप एक्स्ट्रा चार्ज पे करते हो। क्या चार्ज पे करते हो? Loss makers expended an additional twenty eight percent of net trading losses as transaction cost. इसका मतलब क्या है, जो ट्रेडर है जिसने पचास हजार रुपए का लॉस किया है, एग्जाम्पल बोलता हूँ एवरेज पचास हजार के ऊपर उन्होंने जो है ट्वेंटी एट परसेंट ट्रांजेक्शन कॉस्ट जो है खर्च किया है, चाहे वो SEBI चार्ज हो, चाहे वो ब्रोकरेज चार्ज हो, चाहे वो गवर्नमेंट चार्ज हो, चाहे वो स्टैम्प ड्यूटी हो, सब मिला के जो है फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर जो भी ट्रेडर है ट्वेंटी एट परसेंट मतलब मान लो थर्टी परसेंट मतलब फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का लॉस है और फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का उन्होंने चार्जेस पे किया हुआ है। तो यहाँ पे जो ये बताया गया है, यहाँ पे देखो, those making net trading profit incurred between fifteen percent to fifty percent of such profits as transaction cost. इसका मतलब क्या है, जो प्रॉफिट कर रहे हैं वो प्रॉफिट जो कर रहे हैं वो पंद्रह परसेंट से लेके पचास परसेंट तक अपने प्रॉफिट का ट्रांजैक्शन कॉस्ट में दे रहे हैं। एग्जाम्पल बोलता हूँ, अगर आपने वन लाख का प्रॉफिट किया है तो आप जो है पंद्रह हजार से लेके पचास हजार के बीच में जो है आप ट्रांजैक्शन कॉस्ट पे करते हो, ब्रोकरेज चार्ज हो गया, सेबी चार्ज हो गया, स्टैम्प ड्यूटी हो गया, तो यहाँ पे चीज़ें वो आप देखना पड़ेगा जो आपका ट्रांजैक्शन कॉस्ट है। लॉसेज में तो वो ऐड होंगे और जो आप प्रॉफिट कर रहे हो उसमें से वो जो है वो सब्ट्रैक्ट होगा, तो ये चीज़ ध्यान रख लेना। तो यहाँ पे आपको यही बताया गया है कि 10 में से 9 जो है लॉस करते हैं और 9 का जो एवरेज लॉस है वो पचास हज़ार रुपये का है, और जो पचास हज़ार रुपये का लॉस करते हैं एडिशनल वो थर्टी ट्वेंटी एट परसेंट जो है चार्जेस पे करते हैं, और जो प्रॉफिट करते भी हैं वो जो है फिफ्टीन परसेंट से लेके फिफ्टी परसेंट तक चार्जेस पे करते हैं। तो ये आपको जो है सेबी डिस्क्लोजर है जो कि आपको सब ब्रोकर दिखाएगा। फिलहाल upstox दिखा रहा है, आपको सब ब्रोकर दिखाएगा। यहाँ पे आपको ओके आई अंडरस्टैंड पे क्लिक करना है और अपने जर्नी को जो है स्टार्ट करना है कि चीजें आपको पता हो कि आप जिस चीज में आ रहे हो उसमें रिस्क कितना है। अगर आप रिस्क एक्सेप्ट करते हो तभी जो है आप Trading करें। सिंपल बता दिया, ये आपको हर ब्रोकर दिखाएगा, आज नहीं तो कल। तो इसका जो मतलब था वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।